दोस्तों पिछले कुछ दिनों से Samsung जो है लगातार यहाँ पर नएने स्मार्टफोन लांच करते जा रहा है और वो भी जो लेटेस्ट रेंट यहाँ पर चल रहा है उसी तरह के स्मार्टफोन यहाँ पर समसंग के दोवारा लांच के जा रहा है आप लोगों को पता है भी कु समसंग A90 जो कि यहाँ पर अपनी तरह का स्मार्टफोन होने वाला है क्योंकि इस बार इस स्मार्टफोन में दोस्तों आपको मिलेगा बिल्कुल फुल स्क्रीन डिस्प्ले यानि कि किसी तरह को नौच वगारा किसी तरह का स्पीकर वगारा नहीं देखने को मिलेगा तो क् कि आप आए लेटेस टेकनोलोजी वीडियो सबसे पहले तो दोस्तों जैसा कि मैंने आप लोगों को बदा है कि समसंग की तरफ से आप पिछले कुछ दिनों से काफी जबरदा स्मार्टफोन लांच के जा रहे हैं और सभी जो स्मार्टफोन है वो काफियर सी प्राइज में आप समसंग की तरफ से लांच के जा रहे हैं तो फिला लांच के जाने वाला है दोस्तों 10 अप्रैल को समसंग का A90 स्मार्टफोन जैसा कि मैंने आप लोगों को बदा है यह कुछ अलग तरह गा स्मार्टफोन यहाँ पर होने वाला है इस स्मार्टफोन में दोस्तों जो आ बहार की तरफ आ जाएगा यानि कि उपर की तरफ आ जाएगा और वही camera rotate होगा जब आप जो है rear camera का use करेंगे यानि कि वही camera पीछे की तरफ rotate हो जाएगा तो कुछ इस तरह का अगरे जम यहां पर आपको देखने को मिलेगा कि front और rear दोनों ही तरफ आपको same camera setup मिलेगा और वही camera setup जो है दोनों ही तरफ काम करने वाला है sliding के mechanism के द्वारा बात करें यहां पर camera unit की तो यहां पर triple camera sensor बताए जा रहे हैं जो main sensor होगा दोस्तों वो 48 megapixel का होने वाला है और उस QF lens होने वाला है और दोस्तों हम बात करें आप phone के और specifications के वारें तो इस smartphone में आपको 6.7 inch का OLED Full HD Plus display देखने को मिलेगा जैसा कि मैंने आप लोगों को पहले ही बता दिया कि कि किसी तरह का notch यहां पर आपको देखने को नहीं मिलेगा और speaker unit भी सामने की तरफ आपको नहीं मि तक की जो fast charging है दोस्तों उसको support करती है यानि कि जो अभी 25 watt वाली fast charging है Samsung की तरफ से Samsung Galaxy S10 जो 5G variant था उसमें provide की गए थी तो यहां पर आप A90 में वही technology आपको देखने को मिलेगी तो काफी अच्छी technology है यहां पर जो है Samsung के दोबारा लाई जा रही है बात करें दोस्तों यहा यहां पर processor की बात करें तो इस smartphone में आपको Qualcomm Snapdragon 7150 वाला tip stat देखने को मिलेगा जो RAM होगी दोस्तों वहां पर आपको दो variant देखने को मिलेंगे एक होगा 6GB RAM वेरिंट उसमें आपको 64GB का storage मिलेगा जबकि जो दूसरा होने वाला है दोस्तों उसमें भी आपको 64GB का storage मिलेगा लेकिन वो होगा आपका 8GB RAM वेरिंट दोस्तों कीमत के बारे में यहां पर आभी कोई news नहीं है लेकिन हम यहां पर जो है मान सकते कि कि इसकी कीमत होगी दोस्तों वो करीबन 20,000 रुपे से उपर ही ओने वाली है तो दोस्तों यही थे कूश वैजिकेसं से यहां पर Samsung की परक्राँ मंँटन की किया एक और ओूस्तों काहिए यहां पर्णारे में वाली है